क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री हमें एग्जामिन करना है कि जो फंक्शन गिवन है हमारे पास साइन मोड एक्स वो कंटिन्यूअस फंक्शन होगी। तो कैसे प्रूव करेंगे हम? तरीके दो दो हैं। एक तरीका तो ये है कि आप इसे चेक करो जीरो पे कंटिन्यूस है कि नहीं, लेस देन जीरो पे चेक करो कंटिन्यूस है कि नहीं, ग्रेटर देन जीरो पे चेक करो कंटिन्यूस है कि नहीं, इसकी हेल्प से चेक करो और पता चल जाएगा आपको। इसकी हेल्प से हम बहुत सारे क्वेश्चन कर चुके हैं, तो इसको आप आराम से कर लोगे अगर आपने पुरानी वीडियो सारी देखी होगी तो कोई दिक्कत नहीं आ सकती इसमें आपको। अभी बात करते हैं इसकी कंपोजिशन फंक्शन से कैसे करें, ठीक है। तो इसके रिलेटेड मैंने दो क्वेश्चन अभी पीछे करवाए हैं, तो अगर वो भी आपने अच्छे से देखा होगा तो ये आप खुद भी ट्राई कर सकोगे आराम से। तो हमें दो ऐसे फंक्शन लेने हैं, एच ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स, जो कंटिन्यूअस है, ठीक है। तो क्या लूँ मैं, सोचो एच ऑफ एक्स में क्या लूँ, तो मैं ले सकता हूँ h of x sine x, है ना, और एक लेता हूँ जी ऑफ एक्स जो कि ले सकते हैं हम मोड एक्स, सही है। अब मैं क्या करूँगा, देखो मुझे दिख रहा है मैंने ये दोनों क्यों लिए हैं, क्योंकि साइन एक्स क्या होता है, मेरा कंटिन्यूस फंक्शन होता है। कंटिन्यूस फंक्शन ग्राफ देखना चाहते हो उसका, तो ये बना रखा है मैंने, ये रहा साइन एक्स का ग्राफ, कंटिन्यूस है, कहीं ब्रेक नहीं होता है, इस साइड भी ऐसा चल रहा है। मोड एक्स भी पता है कंटिन्यूस होता है हमें, पिछले क्वेश्चन में बताया था मैंने मोड एक्स का ग्राफ कैसा होता है, ऐसा होता है, हम्म, ऐसा होता है, है ना, ये मोड एक्स का ग्राफ है। अब बात आती है कि ना, ये भी लिख देता हूँ कंटिन्यूस होता है, C T S function, continuous function. अब बात आती है कि then composition function h g of x is continuous function. अगर आपको दो ऐसे फंक्शन मिल जाते हैं जो कंटिन्यूस है और उनका कॉम्पोजिशन भी अगर आपको मिल जाता है इसके इक्वल में, देखो निकाल के एच जी ऑफ एक्स निकालना है हमें, एच जी ऑफ एक्स मतलब क्या है इसका, जहाँ पे एच ऑफ एक्स में ना, जहाँ पे एक्स है वहाँ पे जी ऑफ एक्स पुट कर दो, तो ये रहा हमारे पास एच ऑफ एक्स की वैल्यू, जहाँ पे एक्स हो वहाँ पे जी ऑफ एक्स पुट कर दो, तो क्या आएगा हमारे पास साइन मोड एक्स, जहाँ पे एक्स था वहाँ पे हमने जी ऑफ एक्स पुट कर दिया जिसकी वैल्यू थी मोड, मोड एक्स, तो मोड एक्स पुट कर दिया, ठीक है। तो क्या ये इक्वल आ रही है इसके? बिल्कुल इक्वल आ रही है, एफ ऑफ एक्स के इक्वल आ रही है। तो दिस इम्प्लाइज कि जो हमारा एफ ऑफ एक्स है वो क्या है, is continuous function, is continuous function, okay. तो बस आपको करना क्या है, आपको ये दो चीज़ें सोचनी पड़ेगी, थोड़ी सी थोड़ी प्रैक्टिस कर लोगे तो ये अपने आप ही दिमाग में आ जाते हैं कि हाँ साइन एक्स है तो साइन एक्स ले लिया हमने, मोड दिख रहा है तो मोड एक्स ले लिया, अगर मैं इसमें ये पुट करता हूँ तो मुझे ये मिल जाएगा, अगर आप इसमें ये पुट करोगे तो क्या मिलेगा। अच्छा ये बताओ, अगर मैं कहूँ कि इसकी वैल्यू निकालो आप, किसकी, जी ऑफ एच ऑफ एक्स की, तो क्या वैल्यू निकालोगे आप? जहाँ पे जी ऑफ एक्स में एक्स है वहाँ पे क्या पुट करना है आपको, एच ऑफ एक्स पुट करना है, तो क्या आएगा हमारे पास, जी ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है, मोड एक्स, जहाँ पे एक्स है वहाँ पे एच ऑफ एक्स पुट करोगे क्या मिलेगा, मोड साइन एक्स मिलेगा, है ना। तो ऐसे यूज़ करते हैं इसे, ठीक है। बात बता दी मैंने, बस ऐसे ही। हमारे काम ही क्या है, ये काम की है और एक ये काम की है, इसे ध्यान में रखो, ओके।